Good morning aspirants, welcome to Exampur. हम है कलम से क्रांति, मैं PURNIMA GAUR एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ आज के विज्ञान का पंचामृत में, जहाँ पे हम पाँच क्वेश्चंस करते हैं अपने साइंस के अलग-अलग सेक्शन से। तो चलिए आप लोगों के क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों को दिख रहा होगा, ये है एक वायरस का क्वेश्चन। अभी अगर हम बात करें तो केरला के अंदर रिसेंटली दो केसेस दिखाई दिए। किस चीज के? नोरो वायरस के, जिसके अंदर ये सिम्टमेटिक भी हो सकता है, असिम्टमेटिक भी हो सकता है, यानी कि इसके हमें लक्षण दिखाई भी दे सकते हैं और नहीं भी। इसके अंदर आमतौर पे लोगों को वॉमिटिंग होती है, डायरिया हो जाता है। और बेसिकली ये किस वजह से हो रहा है? क्योंकि आपके शरीर के अंदर एक वायरस आ गया जिसका नाम है नोरो वायरस, ठीक है। तो यह बहुत ज्यादा कंटेजियस है। कंटेजियस शब्द का मतलब होता है कि यह कम्युनिकेबल है, संक्रमण से फैलता है, ठीक है, यह फैलता है, फैलने वाला है ये। तो यहाँ पे हम ये जो, अ, नोरो वायरस है, इनको, इसको विंटर वॉमिटिंग बग, क्योंकि इससे बहुत ज्यादा उल्टियां भी होती हैं, तो इसको हम विंटर वॉमिटिंग बग के नाम से जानते हैं, या फिर इसका एक और नाम है, और एक और नाम क्या है? पेट का फ्लू, यानी कि आमाशय का फ्लू। दूसरा ऑप्शन है आपके पास ब्रेन फ्लू, तीसरा है नेत्र फ्लू और चौथा है लीवर फ्लू। तो क्या आंसर कर देंगे बेटा आप? आप लोग यहाँ पे कहेंगे कि मैम इनमें से पेट फ्लू यानी कि आमाशय फ्लू, हमने देखा ना इसमें क्या हो रहा है, वॉमिटिंग हो रही है। तो वॉमिटिंग बेसिकली क्या होगा, आपके आमाशय के अंदर कुछ गड़बड़ रही होगी, ठीक है। इसके अलावा आपको दस्त लग जाते हैं, आपके आमाशय में, आपके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में, आपके आंतों में कुछ गड़बड़ हुई होगी, इसी वजह से तो ये सिम्टम्स हो सकते हैं ना। तो बेसिकली नोरो वायरस को आप स्टमक फ्लू के नाम से भी जानते हो, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा बर्ड फ्लू पता है क्या होता है? बर्ड फ्लू की अगर हम बात करते हैं तो वो जो है वो, अ, कौन सा था? हाँ बर्ड फ्लू। तो बर्ड फ्लू को आप लोग मुझे बताएँगे कि ये जो वायरस है कौन सा वायरस होता है, या फिर आप बर्ड फ्लू को, बर्ड फ्लू को, पक्षी वाला जो फ्लू है जिसको एवियन फ्लू भी कहते हैं, उसको हम और किस नाम से जानते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में आपको ये बताना है। चलिए अगला क्वेश्चन आप, अ, यहाँ पे देखिए, इसके बारे में देख लीजिए कि ये वायरस जो है आपके गैस्ट्रो इंटेस्टिनल इलनेस करता है, यानी कि आपके जो भी पाचन प्रणाली है वहाँ की बीमारी करता है, जिसकी वजह से क्या होगा, जिसकी वजह से आपके जो स्टमक होता है, जो आपका आमाशय होता है, उसके अंदर वाली लाइनिंग में, उसकी अंदरूनी भित्ति में सूजन आ जाती है, ठीक है। क्या होता है, आंतों की आंतरिक परत में सूजन आ जाती है। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे इनिशियल सिम्टम्स होते हैं वॉमिटिंग यानी कि उल्टी आना, डायरिया, और जिसकी वजह से इंसान को डिहाइड्रेशन हो जाती है, बहुत ज्यादा पानी की कमी हो जाती है। पेशेंट्स को बहुत ज्यादा नौसिया भी होता है, यानी कि इसमें उनको बहुत ज़्यादा उल्टी जैसा महसूस होता है, मितली आना, ठीक है, ऐसा होगा। और इसके अलावा उनको पेट में दर्द, बुखार, सर दर्द और बॉडी में भी दर्द हो सकता है। तो ये इसके मुख्य क्या रहते हैं, लक्षण रहते हैं। कई बार ये असिम्प्टोमेटिक भी रहता है, यानी कि इसमें कोई लक्षण दिखाई नहीं देता है। अब इससे बचने के लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, देखिए वायरस है, वायरस जनरली आपका कैसे जाएगा, खाने के माध्यम से जाएगा, तो खाने को अच्छे से पका के खाइए। इसके अलावा अपने हाथों को धुल लीजिए खाना खाने से पहले या फिर अपने मुंह या आंखों को टच करने से पहले। वही कोरोना जैसे अगर आप चीज़ों को फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आप इस वायरस से भी बच पाओगे, ठीक है। तो जो कोरोना वाले सिम्टम्स वो है, तरीके हैं प्रोटेक्शन के, उन्हीं को थोड़ा फॉलो कीजिए। यहाँ पे देखिए proboscis gland for excretion is present in phylum dash, यानी कि उत्सर्जन के लिए जो सूंड ग्रंथि होती है, <laughs> सूंड ग्रंथि लिखा है। वैसे अगर हम यहाँ पे बात करें, आपको यहाँ पे प्रोबोस्किस बोस्किस लिखा हुआ मिल सकता है, प्रोबोस्किस ग्रंथि, ठीक है। तो ये कौन से फाइलम में मिलती है, आर्थ्रोपोड में, पोरीफेरा में, मोलस्का में या फिर हेमिकॉर्डेटा में। ये आपका एमटीएस 2020 का सवाल है और ध्यान रखिएगा ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे पहले भी आपका पेपर में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। इस क्वेश्चन का आंसर आ जाता है हेमिकॉर्डेट्स जो होते हैं, यानी कि जो आपके अर्ध कशेरुक होते हैं उनके अंदर आपको ये देखने को मिलता है। इनका देखिए, जैसे अगर हम एक जैसे बेलंगोलोसिस, अगर आपने नाम सुना हो, इसका बेस्ट एग्जाम्पल है जो पेपर में डायरेक्टली पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा एक हेमिकॉर्डेट का एग्जाम्पल है। तो ध्यान रखिएगा बेलेंगोलोसिस सबसे ज्यादा पेपर में आता है। तो बेलेंगोलोसिस जो है उसी का क्या रहता है आपको, उसी का रहता है आपका यह है लास्ट वाला भाग जिसको आप प्रोबोस्किस ग्लैंड कहते हो, ठीक है। तो प्रोबोस्किस ग्लैंड जो है वो आपको इसके अंदर उत्सर्जन, नाइट्रोजन बाहर निकालने का तरीका है। नेक्स्ट है, इनमें से किसको एयर पोल्यूशन इंडिकेटर के रूप में उपयोग किया जाता है? पोल्यूशन यानी कि एनवायरमेंट वाले चैप्टर से आपका एक क्वेश्चन है। वायु प्रदूषण सूचक के रूप में निम्नलिखित में से कौन काम आता है? फफूंद है यानी कि फंगी है जिसको आप कवक कह देते हो, शैवाल है, विषाणु है या फिर लाइकन है। तो बच्चा आप यहाँ पे क्या कहेंगे? आप यहाँ पे कहेंगे कि मैम देखिए जब भी हम वायु प्रदूषण सूचक की बात करते हैं तो लाइकन जो होते हैं ये सल्फर डाइऑक्साइड के पोल्यूशन इंडिकेटर होते हैं, ठीक है। यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड का जो प्रदूषण हो रहा है ना उसको इंडिकेट करने वाले, उसकी सूचना देने वाले कौन है? यही लाइकन होते हैं। लाइकन दो चीजों से मिलके बनता है, किससे? एक शैवाल से और दूसरा कवक से। जो शैवाल और कवक ये सहजीवी संबंध में आ जाते हैं। कैसे? सहजीवी संबंध में आ जाते हैं, जिनकी वजह से क्या बनता है? लाइकन वर्ग बन जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आप लोगों का सीजीएल में पूछा गया था 2016 में। Next question, dash is the practice of establishing and managing individual trees generally for एमनिटी पर्पसेस, यानी कि आमतौर पर अपने खुद की सुविधा के लिए आप लोग अगर पेड़ों को पालने लगे, ठीक है, पेड़ों का रख रखाव करने लगे, उसको हम क्या कहते हैं? फ्लोरिकल्चर, सिल्विकल्चर, विनीकल्चर या फिर आर्बोरिकल्चर। तो बच्चे ध्यान दीजिएगा, फ्लोरिकल्चर फ्लावर्स से रिलेटेड है, फूलों का खेती है, ठीक है। सिल्विकल्चर क्या होता है, यहाँ पे अगर हम बात करें, अगर आप फॉरेस्ट का मैनेजमेंट करें, ठीक है, फॉरेस्ट का मैनेजमेंट, वनों का मैनेजमेंट करो, तो वो सिल्विकल्चर में आता है, जहाँ पे आप वनों को उगा रहे हैं, ठीक है। तो आपको लग रहा होगा ma'am option number B answer है, तो रुक जाइए जरा। विनीकल्चर क्या होता है, जैसे आपने विटीकल्चर सुना है ना, तो विटीकल्चर से ही, विटीकल्चर जैसा ही क्या है विनीकल्चर। जब हम अंगूरों की खेती करते हैं तो उसको विनीकल्चर भी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है आर्बोरिकल्चर। तो आर्बोरिकल्चर ही इसका सही आंसर है, क्यों? क्योंकि आर्बोरी मीन्स होता है जहां पे हम रह रहे हैं उसी के आसपास अगर आप इन पेड़ों को उगाते हैं अपने खुद की सुविधा के लिए, तो वह आपका आर्बोरिकल्चर में आता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आर्बोरिकल्चर, ठीक जी। चलिए अब अपना आज का लास्ट क्वेश्चन, ये आपका फिजिक्स का क्वेश्चन आ जाता है। कहता है एक पर्सन जो दो मीटर दूर खड़ा है एक प्लेन मिरर से, जो दो मीटर दूर ख-, दूर खड़ा है एक प्लेन मिरर से, वह क्या करता है, वह मिरर की तरफ सत्तर सेंटीमीटर आता है। क्या करेगा वो, प्लेन मिरर की तरफ सत्तर सेंटीमीटर आता है, ठीक है। तो अब वो इंसान यहाँ पे खड़ा है, ठीक है, यहाँ पे खड़ा होके एकदम बढ़िया मुस्कुरा रहा है। अब आप हमको बताएं कि इसकी जो इमेज बनेगी वो कैसी बनेगी, यानी कि वो कितनी दूरी पर बनेगी, ठीक है, यानी कि इसकी इम-, नई इमेज के बीच में और इसके नए डिस्टेंस के बीच में, मतलब नई जो जगह है उनके बीच में कितना डिस्टेंस होगा। तो देखिए ये इंसान दो मीटर पे यहाँ पे खड़ा था, ये सत्तर सेंटीमीटर आगे जाता है, तो यहाँ पे दो सौ सेंटीमीटर में से सत्तर सेंटीमीटर गया, तो इसका मतलब एक सौ तीस सेंटीमीटर अभी बच गया। जब एक सौ तीस सेंटीमीटर बच्चा यहाँ पे बच जाता है तो यहाँ पे भी अब इसकी इमेज भी एक सौ तीस सेंटीमीटर पे बनेगी और एक सौ तीस, एक सौ तीस, दो सौ साठ हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, दो सौ साठ सेंटीमीटर। क्या हो जाएगा, दो सौ साठ सेंटीमीटर, या फिर लिखा हुआ मिल सकता है आपको टू पॉइंट सिक्स मीटर्स, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो चलिए आई जस्ट होप सो आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे, कैसे इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, क्या-क्या क्वेश्चंस आते हैं और कैसे-कैसे आपके क्वेश्चंस आप लोगों को आ, मिल सकते हैं पेपर में, वो आपको पता लगा होगा। क्लास अच्छी लगी हो तो क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलेंगे आप लोगों से अपनी रेगुलर क्लास में सुबह ग्यारह बजे SSC exams by Examपुर YouTube channel पे और, अ, दोपहर को दो बजे Haryana exams by Examपुर YouTube channel पे मिलेंगे आप लोगों से वहीं। और आप लोगों के कमेंट्स मेरे लिए सोर्स ऑफ मोटिवेशन होते हैं, तो डेफिनेटली नीचे कमेंट सेक्शन करके जरूर बताइएगा कि क्लास कैसी लगी। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। This is PURNIMA GAUR signing off, take care, bye bye.